बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाएँगे आलू मटर करी क्विक, इजी और सिंपल तरीके से। यहाँ पे मैंने ले लिए है उबले हुए आलू, प्याज, टमाटर, मटर, हरा धनिया, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, नमक, लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, हींग, भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, चाट मसाला पाउडर, तेज पत्ता, ज़ीरा और दालचीनी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मसाला पीस लेंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है मिक्सी जार, दो मीडियम साइज़ की प्याज जिसे हमने मोटा मोटा कट कर लिया है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर, तीन से चार हरी मिर्च, छः से सात लहसुन की कलियाँ, दो इंच का अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा पानी डाल देंगे, पीस के पेस्ट बना लेंगे। पीस के हमने इसे तैयार कर लिया है। मीडियम साइज़ के मैंने तीन आलू उबाल लिए हैं, जिसे हम हाथों से सिर्फ़ इस तरीके से मोटा मोटा तोड़ लेंगे। आलूओं को हमने अच्छे से तोड़ लिया है। गैस पे हमने पैन चढ़ा दिया है। पैन हमारा हो रहा है गरम। उसमें हम डाल देंगे दो से तीन टेबल स्पून ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम डाल देंगे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता। अब इसके अंदर हम डाल देंगे टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पिसा हुआ पेस्ट। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे मसाले को दो से तीन मिनट। मसालों को भूनते तीन मिनट हो गए हैं। बाकी के भी मसाले हम इसमें डाल देंगे। एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर। हमने इसमें हरी मिर्च भी पीसी है, इसलिए हम हिसाब से डालेंगे। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से डाल लें। हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, नमक टेस्ट के हिसाब से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम मसालों को अच्छे से भुनेंगे। मसालों को भूनते तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब इसके अंदर हम डाल देंगे मटर, हाफ़ कप मटर। ये हमारे फ्रोज़न मटर है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे कवर करके पकने देंगे। कवर करके हम मीडियम फ्लेम पर इसे चार से पाँच मिनट पकने देते हैं।
मसालों को पकते पाँच मिनट हो गए हैं, आइए चेक कर लेते हैं। ये हमारे फ्रोज़न मटर है तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो आलू हमने उबले हुए तोड़ के रखे हुए हैं, मैश करके रखे हुए हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों के साथ हम इसे दो मिनट फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे। इसे भूनते एक मिनट हो गया है। आप चाहे तो इसे ऐसा ड्राई भी रख सकते हैं, सूखा भी रख सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे पानी। जितनी ग्रेवी रखनी है उतना पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैं एक कप पानी डाल रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला powder, half teaspoon chaat masala powder, थोड़ा हरा धनिया। इन सबको कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। मीडियम फ्लेम पर हम इसे ढककर एक मिनट और पकने देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे एक मिनट और पकने देते हैं। इसे पकते एक मिनट हो गया है, आइए चेक कर लेते हैं। आलू मटर करी हमारी बनकर के तैयार है। गैस का फ्लेम कर देंगे बंद, कवर कर देंगे और पाँच मिनट के बाद हम इसे कर लेंगे डिश आउट।
आलू मटर करी हमारी बनकर के तैयार है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।